हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market share YouTube channel में आपका स्वागत है। अभी हम बात करने वाले हैं Fcs software limited share की, क्योंकि इसमें पिछले दिनों लगभग 20 परसेंट का अपर सर्किट लगता हुआ नजर आया है। तो हम उसी के बारे में चर्चा करने वाले हैं कि आखिर क्या कारण है कि इसमें 20 परसेंट का अपर सर्किट लगाया है। अगर हम इसके बारे में बात करें तो इसमें हम एक चीज़ और देखने वाले हैं कि ये जो कारण निकल के आए हैं उसमें प्रमोटर की भूमिका तो नहीं है या फिर कोई बहुत बड़ा न्यूज़ निकल के आया है। इन सब चीज़ों को हम डिटेल से इस वीडियो में चर्चा करेंगे और साथ ही साथ हम ये भी देखने का प्रयास करेंगे कि जब हम पिछले वीडियो जब बनाए थे उसमें जब टारगेट बताए थे तो उस टारगेट को ये हिट करता हुआ नज़र आया है। और जब दिसंबर के साथ साथ हम इसके रेसिस्टेंट और सपोर्ट के सपोर्ट भी जानने की कोशिश करेंगे और अगले टारगेट की भी इसमें चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं और एक एक करके इन सब न्यूज़ को देखने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें इसके चार्ट पैटर्न की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो कंपनी है ये तीन रुपये अस्सी पैसे पे फिलहाल ये ट्रेड करती हुई नज़र आई है लगभग 19 परसेंट के तेज़ी के साथ, और इसमें 20 परसेंट का अपर सर्किट लगभग लगता हुआ नज़र आया है 8 दिसंबर को। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो कंपनी है ये एक दिन में ही अठारह पॉइंट सेवन फाइव परसेंट का रिटर्न निकाल के अपने शेयर होल्डर को दे चुकी है। जबकि पाँच दिन की बात करें तो साढ़े बाईस परसेंट का रिटर्न निकाल के दी है। एक महीने की अगर हम बात करें तो इकतीस परसेंट का, जबकि छः महीने की अगर हम बात करें तो छः महीने में इसने अपने शेयर होल्डर को उनहत्तर परसेंट का रिटर्न निकाल के दे दी है। जबकि ईयर टिल डेट की बात करें तो पैंतीस से छत्तीस परसेंट और एक साल में इसने तो अपने शेयर होल्डरों को इकतीस परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया है। जबकि मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो इस ये जो इसका चार्ट पैटर्न आप देख रहे हैं, इसका चार्ट पैटर्न उतना बढ़िया फिलहाल दिखता हुआ नज़र नहीं आया है, क्योंकि ये जो कंपनी है ये इसमें लगातार अप और डाउन दोनों लगातार दिखते हुए नज़र आ रहे हैं और ये फ्लैट रिटर्न निकाल के दी है। उसके बाद फिर से इसमें तेज़ी आई है और फिर यही साइड वे जो पैटर्न यहाँ पे बना हुआ है फिर वैसे ही इसमें बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर कोई बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के नहीं आई तो ये ऐसे ही ये चलता हुआ नज़र आएगा और इसमें ऑपरेटर की भूमिका दिखती हुई नज़र आ सकती है। जो आठ तारीख को में बीस परसेंट के आसपास जो तेज़ी आई थी उसमें सबसे पहले अगर कार्ड ढूंढने में सबसे पहले अगर हम बात करें कि कोई ऐसा न्यूज़ निकल के आया है कि नहीं, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि उनतीस तारीख को जो अपडेट आया था वही निकल के इसमें आया है। उससे उसके बाद फिलहाल कोई भी अपडेट निकल के इसमें आता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है, जो ये बता रहा है कि हो सकता है कि इसमें ऑपरेटर की भूमिका सक्रिय होती हुई दिखाई दे। और यहाँ पे आप देखिए कि ये जो बी एस ई पे इसमें टोटल क्वांटिटी ट्रेड हुई है वो लगभग तीन करोड़ इक्यावन लाख छत्तीस हज़ार चार सौ ग्यारह शेयरों की ट्रेडिंग होती हुई दिखाई दे रही है आठ दिसंबर को।
और इसमें से डेढ़ करोड़ लगभग लगभग बयालीस परसेंट के आसपास, यानी बयालीस से तैंतालीस परसेंट के आसपास इसमें क्वांटिटी डिलीवरी के रूप में उठती हुई नज़र आ रही है, जो ये बता रहा है कि पक्का इसमें कोई ना कोई ऑपरेटर की सक्रियता बढ़ी है और इसमें अच्छे खासे ऑपरेटर ने भूमिका निभाई है, जिसके कारण इसमें न केवल अच्छी खासी ट्रेडिंग हुई है बल्कि इसमें डिलीवरी भी अच्छी खासी उठती हुई नज़र आ रहा है। तो अब हम चलते हैं उन सब अब जो भी ऑपरेटर इसमें सक्रिय होते हुए नज़र आ रहे हैं उनको हम डिटेल से देखने का प्रयास करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि कितनी खरीदी और बिकवाली करी है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं कि ये जो डेटा निकल के आया है वो ये सारे डेटा एनएसई पे निकल के आए हैं और इसमें जो पेस कमोडिटी लिमिटेड है, उसके साथ जो सिटेडल है, सिक्योरिटी है, हाई ग्रोथ कारपोरेट कारपोरेट है और जीनम ब्रोकरेज है, इन्होंने सब ने खरीदारी करी है। और इसमें आप देख रहे हैं कि जो पेस है इन्होंने आठ दिसंबर को तीन रुपये साठ पैसे पे खरीदारी करा है लगभग पच्चीस लाख शेयर। उसके बाद फिर से यहाँ नौ लाख शेयर इन्होंने खरीदारी करी है आठ आठ दिसंबर को सिटाडेल ने। इसके अलावा यहाँ पे दो करोड़ चालीस लाख शेयरों की फिर से खरीदारी करी गई है हाई ग्रोथ के द्वारा तीन रुपये छियासठ पैसे पे। और फिलहाल अभी आप देख रहे थे कि ये तीन रुपये अस्सी पैसे पे ट्रेड करता हुआ नज़र आया है। जबकि जीनम की अगर हम बात करें तो जीनम ने भी तीन रुपये साठ पैसे पे लगभग दो करोड़ छियासी लाख शेयरों की टोटल खरीदारी करती हुई नज़र आई है। इसके अलावा सिटेडल और हाई ग्रोथ के अलावा जीनम ब्रोकर ने इसमें बिकवाली भी करी है और ये जो बिकवाली यहाँ पे करे हैं तीन रुपये इकहत्तर पैसे, तीन रुपये छियासठ पैसे और तीन रुपये इकसठ पैसे, और यही कारण है कि इसमें हाई वॉल्यूम बनती हुई दिखाई दे रही दे रही है। और यहाँ पे देखते चले जाइए अच्छी खासी इसमें जो खरीदारी और बिकवाली चल रही है। जीनम ब्रोकरेज ने आठ दिसंबर को बेचा है, पेस कमोडिटी ने भी आठ दिसंबर को बेचा है। और उससे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि छः तारीख को यानी छः दिसंबर को भी खरीदारी और बिकवाली होती हुई दिखाई दे रही है, वो भी अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ। और इसके पहले अगर हम चलते चले जाएँ तो छः दिसंबर से ठीक पहले तीस नवंबर को हो, सक्रिय होते हुए नजर आए थे, अर्थात इस महीने यानी दिसंबर महीने में छः के बाद आठ तारीख को अच्छी खासी ऑपरेटर की भूमिका देखने को मिल रही है। और यही कारण है कि जो शेयर फिलहाल डेढ़ रुपये के दो रुपये के आसपास चल रहा था वो अभी तीन रुपये अस्सी पैसे के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है, जो ये बता रहा है कि इसमें ऑपरेटर लगातार अच्छा खासा माल उठा रहे हैं और इसमें लगातार जो है रिटेलर को फंसाने की कोशिश कर रहे हैं। इसे इसलिए रिटेल इन्वेस्टर जो भी हैं उनसे बस एक ही चीज़ कहना चाहेंगे कि इसमें कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से संपर्क करिए और जब भी आप इन्वेस्टमेंट करिए इसमें उसकी पूरी जिम्मेदारी लेते हुए आगे बढ़िए, और ताकि आपका पैसा और निवेश दोनों सुरक्षित रहे और आपको भविष्य में अच्छे खासी रिटर्न की भी प्राप्ति हो सके। और आप जो है चूँकि आप जानते हैं कि ये जो कंपनी है F C S software limited share, इसका चार्ट पैटर्न जब हम आपको अभी पिछले स्लाइड में बता रहे थे तो दिखा रहे थे कि ये जो कंपनी है लगातार इसमें अप डाउन अप डाउन जैसा ही चार्ट पैटर्न चलता है। इसलिए इसमें कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले पूरी डिटेल जानकारी लीजिए और उसमें उतना ही इन्वेस्टमेंट करने का प्रयास करिए ताकि आपके इसके डूब जाने के बाद भी आपके फाइनेंशियल हेल्थ पे कोई भी न पड़े। और एक चीज़ और इसमें कहना चाहेंगे कि पेनी शेयर जब भी इसमें अगर पैसा लगाते हैं तो उसमें एक चीज़ जो रूल है उसको फॉलो किया जाता है। उसमें ये रूल है कि अगर आप अच्छा खासा इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो उसमें जो आपको प्रॉफिट हुई है उसको छोड़ के और उसमें से मूलधन जो है निकाल लिया जाता है और प्रॉफिट को छोड़ दिया जाता है, ताकि अगर प्रॉफिट मान लीजिए कोई पेनी शेयर अगर चल जाता है तो वो प्रॉफिट ही आगे चल के अच्छा खासा रिटर्न निकाल के देता है और आपका मूलधन बचा रह सकता है। तो इस रूल को आप फॉलो करके आगे बढ़ सकते हैं और अपने पैसे को अच्छा खासा ग्रोथ भी कर सकते हैं और बचा भी सकते हैं। अब हम अगर बात करें इसके रेसिस्टेंट और सपोर्ट की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो सबसे बड़ा रेसिस्टेंट निकल के आ रहा है वो चार रुपये तेरह पैसे का रेसिस्टेंट निकल के आ रहा है। और चूंकि आप जानते हैं ये जो कंपनी फ़िलहाल तीन रुपये अस्सी पैसे के आसपास ट्रेड कर रही है, इसलिए इसमें जो अगला रेसिस्टेंट जो सबसे बड़ा रेसिस्टेंट निकल के आ रहा है वो चार रुपये तेरह पैसे का निकल के आ रहा है। और जो अगला ये रेसिस्टेंट निकल के आ रहा है वो चार रुपये छियानवे पैसे के आसपास निकल के आ रहा है। अर्थात इसमें चार रुपये तेरह पैसे से लेके और पाँच रुपये के बीच में अगर बात करें तो लगभग तीन से चार रेसिस्टेंट निकल के आ रहे हैं और इन सब रेसिस्टेंट को ये क्रॉस करता जाता है। तो आने वाले समय में आप देखेंगे कि इसमें अच्छी खासी तेज़ी आने की संभावना बन सकती है। वहीं अगर हम बात करें इसके सपोर्ट प्राइस की, तो इसका जो सपोर्ट प्राइस दिखाई दे रहा है वो तीन रुपये सैंतालीस पैसे के आसपास दे रहा है। अर्थात इसमें किसी भी कारणवश अगर गिरावट आती है तो ये सबसे पहला जो सपोर्ट लेगा वो तीन रुपये सैंतालीस पैसे का लेगा, उसके बाद तीन रुपये चौबीस पैसे का और फिर तीन रुपये का आसपास का लेता हुआ दो रुपये चौंसठ पैसे का ये सपोर्ट ले सकता है और ये सपोर्ट लेके आगे बढ़ सकता है। अर्थात इसमें जो सपोर्ट का जो रेंज निकल के आ रहा है वो तीन रुपये सैंतालीस पैसे से लेके दो रुपये चौंसठ पैसे के बीच में निकल के आता हुआ नज़र आ रहा है। अब हम अगर बात करें इसके दिसंबर के टारगेट की, तो यहाँ पे जो सबसे बड़ा टारगेट निकल के आया है वो आया है चार रुपये का। अर्थात ये हो सकता है कि जब सोमवार को मार्केट खुले तो इसमें अगर ऑपरेटर की सक्रियता नहीं आती है, अगर ऑपरेटर प्रॉफिट बुक नहीं करते हैं तो ये ज़रूर चार रुपये का जो टारगेट दिसंबर में दिया गया था उसको तोड़ता हुआ नजर आए और ये पाँच रुपये की तरफ अग्रसर होता हुआ नजर आए। लेकिन अगर किसी कारणवश इसमें गिरावट आती है तो ये जो तीन रुपये अस्सी पैसे के आसपास ये ट्रेड करता हुआ नजर आया है, उस वो जो है सबसे पहले ये तीन रुपये अंठावन पैसे पे आता हुआ नजर आएगा और उसके बाद से फिर इसमें और गिरावट इसमें आ सकती है किसी कारणवश। वो गिरावट आने के कारण ये साढ़े तीन रुपये से लेके एक रुपये के बीच में ये ट्रेड करता हुआ नज़र आ सकता है। अर्थात इसमें जो सबसे बड़ा टारगेट दिसंबर का दिया जा रहा है वो फिलहाल चार रुपये का दिया जा रहा है और ऐसे ही अगर तेज़ी बनी रही तो जल्द ही आप देखेंगे कि ये जो टारगेट है हिट करता हुआ नज़र आए। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो जिसमें हमने सारी चीज़ें एक एक करके बात कर ली। तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना तो बिल्कुल ना भूलें, ताकि नए वीडियो की जो अपडेट्स है आपको ऐसे ही समय समय पे मिलता रहे। जय हिंद दोस्तों।